हेलो फ्रेंड्स मैं अभिलाशा गुपता आज एक नई रेसिपी के साथ आज मैं बनाने वाले हूँ भतुए की पूरियां बतुए एक हरे पत्ते का साग होता है ये सर्दियों में मिलता है बतुए हमारे स्वास्त के लिए बहुत उप्योगी होता है ये सर्दी में गर्मी देता है इसमें विटामिन ए आईरन मिनरल्स बहुत अधिक पाए जाते हैं आप किसी भी पार्टी में इसे खाने के साथ परो ख्रिट कड़ाई में डाल करके आधा कप पानी ढाला हैं दाइसोग्राम बत्वाइए ये और इसे धग कर दें भाप में गल जाता हैं अब बत्वा गल चुका है तो साइड में रग ठंडा होने दें और मिक्सर के जार में डाल करके बिना पानी के एक गाड़ा सा पेस्ट बन आदा चम्मच लाल मिर्ची पावडर करीब एक चम्मच तेल डालें और नमक अपने स्वात के अनुसार डालें हातों से कड़क आठा गूत हैं पूर्यों के लिए हमेशा कड़क आठा गूतते हैं इसमें पर्थन ना लगाना पड़े और ये तेल से गूत जाएं अच्छे से चिकना करके आठा धक के रख दें पांच मिनिट के लिए अब इसकी छोटी छोटी से बॉल्स बना लें देखिए कितना चिकना आठा गूता हुआ है एकडम कड़क आपको इसमें आठा लगाने की भी जरूरत नहीं है अब एक एक बॉल को रोलिंग पिन से रोल करेंगे चोटी चोटी पूरियां अपनी साइस पसंद के साइस के अनुसार बना लें ऐसे चार चार पांच पांच पूरियां बना के रख लें फिर कड़ाई में तेल गरम करें आज तेज रखें पूरियां बहुत अच्छी फूलती हैं एक एक पूरियां डालते जाएं उन्हें पलट करके दोनों साइड से सुनहरा तलना हैं बीच में आप आज धीमी करके अगली पूरियां भी बेल सकते हैं कि ऐसे तीन-चार हिक counting पूरियां बिल जाएं फिर आख तेज करके फिर कुरियां निकालते जाएं हैं कि पूरियों को दोनों साइड से सुनहरा तैकें इस तरह से आपकी पूरियां तयार हैं गर्मा गर्म पूरियां परोशी हैं आप किसी भी सबजी के साथ दही के साथ राइते के साथ इन्हें परोश सकते हैं यह बहुत टेस्टी और हेल्दी होती हैं बच्चों और बड़ों सभी को बहुत पसंद आती है अगर आपको मेरी र thank you thank you so much friends